C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक एक, सफ़हा एक। सारी दुनिया के मालिक।
ऐ सारी दुनिया के मालिक, राजा और प्रजा के मालिक, सबसे अनोखे, सबसे निराले, आँख से ओझल, दिल के उजाले, नाव जगत की खेने वाले, दुख में सहारा देने वाले, जोत है तेरी जल और थल में, बास है तेरी फूल और फल में, हर दिल में है तेरा बसेरा, तू पास और घर दूर है तेरा, तू है अकेलों का रखवाला, तू है अंधेरे घर का उजाला, हिलते हैं पत्ते तेरे हिलाए, खिलती हैं कलियाँ तेरे खिलाए, तू ही डुबोए तू ही तिराए, तू ही बेड़ा पार लगाए। अल्ताफ हुसैन हाली। इस सफ़े पर एक तस्वीर दी गई है जिसमें एक गांव का नज़ारा दिखाया गया है। नदी के किनारे एक बच्चा गेंद से खेल रहा है, एक बच्चा फूल तोड़ रहा है, एक आदमी मछली पकड़ रहा है, बच्चे खेल रहे हैं, एक आदमी अपनी गाय को चारा दे रहा है और एक औरत अपनी बच्ची के साथ टहल रही है। इस तस्वीर में पीछे की तरफ एक झरना बह रहा है जिसके पास एक कश्ती में एक आदमी सवार है।
सफ़हा नंबर दो। सबक। पढ़िए और समझिए।
परजा,
आम लोग रियाया,
ओझल,
गायब,
जगत,
दुनिया, संसार,
जोत,
रोशनी, उजाला, चमक,
जल,
पानी,
थल,
खुश्क ज़मीन,
बास,
महक, बू,
तिराए,
उभारे,
बेड़ा पार लगाना।
काम बनाना।
असातिज़ा के लिए हिदायात। तस्वीरों के जरिए बच्चों से नज़्म के बारे में बातचीत करें। बच्चों को बुलंद आवाज से नज़्म पढ़ने का मौका दें।
सफ़हा नंबर तीन।
सोचिए और बताइए।
सवाल एक, सारी दुनिया के मालिक किसे कहा गया है?
सवाल दो, जोत है तेरी जल और थल में, इस मिसरे से शायर की क्या मुराद है?
सवाल तीन, तू है अकेलों का रखवाला से आप क्या समझते हैं?
सवाल चार, बेड़ा पार लगाने का क्या मतलब है?
सवाल पाँच, इस नज़्म में दुनिया के मालिक की क्या-क्या खूबियाँ बताई गई हैं?
खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज लिखिए।
रखवाला, पार, दुनिया, जोत, खिलाए।
एक, ए सारी खाली जगह के मालिक।
दो, खाली जगह है तेरी जल और थल में।
तीन, तू है अकेलों का खाली जगह।
चार, खिलती हैं कलियाँ तेरे खाली जगह।
पाँच, तू ही बेड़ा खाली जगह लगाए। सफ़ा नंबर चार।
हिस्सा अल्फ और बे के सही जोड़ मिलाइए।
अल्फ, राजा।
बे अंधेरा,
अल्फ, उजाला।
बे सोना,
अल्फ, जागना।
बे परजा,
अल्फ, पास।
बे थल,
अल्फ, जल।
बे दूर। हम आवाज लफ्जों की जोड़ी बनाइए।
एक, निराले। दो, खेने। तीन, हिलाए। चार, थल। पाँच, बसेरा।
फल, खिलाए, देने, उजाले, तेरा। यहाँ मिसाल के तौर पर निराले को उजाले से मिलाया गया है।
सफ़ा नंबर पाँच। मिसाल के मुताबिक खानों में दिए गए हरूफ की मदद से पाँच अल्फाज लिखिए।
यहाँ एक जदूल दी गई है जिसमें पाँच कॉलम और पाँच कतारें हैं। हर खाने में एक हर्फ लिखा गया है। नून, रे, अलिफ, लाम, बड़ी ये, ते, वाओ, जीम, गाफ, ते, वाओ, मीम, अलिफ, लाम, काफ।
फ, वाओ, लाम, सीन, तोय। लाम, पे, रे, जीम, अलिफ। यहाँ मिसाल के तौर पर जीम, गाफ और ते को मिलाकर दिखाया गया है, जो मिलकर लफ्ज़ बनाते हैं जगत। इसी तरह जदूल में दिए गए हुरूफ को मिलाकर नए लफ्ज़ बनाइए और दी गई खाली जगह में लिखिए। सफ़े की बाईं जानिब एक तस्वीर दी गई है, जिसमें समंदर का किनारा दिखाया गया है, जिसमें एक कश्ती है जो समंदर की लहरों पर खड़ी है और उसमें एक मछुआरा सवार है। सूरज डूब रहा है और दो नारियल के पेड़ दिखाई दे रहे हैं।
सफ़हा नंबर छह। मिसाल के मुताबिक बेजोड़ लफ्ज को पहचान कर सामने लिखिए। यहाँ नीचे पाँच कतारें दी गई हैं। हर एक कतार में चार लफ्ज दिए गए हैं। फूल, फल, नाव, पौधा। इन चारों अल्फाज में नाव लफ्ज बेजोड़ है। नाव।
आँख, कान, नाक, किताब। बराबर खाली जगह। घर, चाँद, छत, कमरा। बराबर खाली जगह। रात, नींद, पत्थर, बिस्तर। बराबर खाली जगह। मालिक, आका, हाकिम, नौकर। बराबर खाली जगह।
अपनी पसंद का कोई फूल बनाइए और रंग भरिए।
यहाँ सफ़े पर एक बड़ा सा खाना दिया गया है, जिसमें आपको अपनी पसंद का कोई फूल बनाना है और उसमें रंग भरना है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.